अगर अगर बात करें हम तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जो डॉक्टरों की टीम है पसू डॉक्टरों की टीम वह भी बेक्सिनेटर सहायकों के सहयोग में आ गई है और अब उसका भी कहना है कि पसु मित्र या फिर वेक्सिनेटर सहायक उनको जो है भाल करना चाहिए और उनको जो है मासिक सेलरी देना चाहिए इसी के बारे में बात करते हुए हम आप लोगों को बताते हैं कि डॉक्टरों ने ही जो है न्यूज पेपर में इसको निकल आया ह हैं आप लोगों के लिए ताकि आप लोग हमेशा अपडेट भी रहें और आप लोगों को जो है सारी जानकारी भी मिलती रहे दोस्तों मैं आप लोगों को बता दू कि पसु स्वास्त रच्छा टीका कर्मी संग गोब गुट जिला बैसाली के जिला कमेटी की बैठक प्रम की अच्छता जिला अध्यच राम बाबू राय ने किया तसा संचालन प्रखंड कारी अध्यच विसंभर कुमार ने किया बैठक में टीका कर्मी संग के बिभिन मांगू पर विचार बिमर्स हुआ सरकार से सिग्र सभी टीका कर्मियों को प्रखंड के सभी पंचायतों में बिकास मित्र की तरह पसो मित्र के रूप में बहाल करने की मांग की गई बैठक में प्रदेश अध्यच कमलेश कुमार राय के आमंतरन के बावजूद उपस्तित नहीं होने पर सभी टीका कर्मियों ने निंदा प्रस्ताव दिया वहीं आगामी टीका करन कारण करने पर भी निरने हुआ जिला ध्यच राम बाबू ने कहा कि सभी टीका कर्मी संग गठन को मजबूत करें आप सभी की लडाईयों हाई कोट तक पहुंचाई जाएगी सीगरी हाई कोट में आशिका दाखिल कर दी जाएगी टीका कर्मी को बहाल करने के बाद कही गई आन्य समस्याओं पर विचार किया गया मौके पर अभिनास नीरज विकास अब सेग अभिमन्यु आज में वजूद रहे दोस्तों ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमें सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें धन्यवाद